हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वर्ल्ड कप 2024 का जो वुमेन्स के बीच में खेले जाने वाला है उसका सेकंड मैच आपके लिए लेके आया हूं। पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच में ये मैच रहने वाला है। बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच रहने वाला है। पाकिस्तान का फॉर्म रिसेंट में कोई बहुत अच्छा नहीं रहा, जबकि श्रीलंका का डिसेंट रहा है। हालांकि ये मैच काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। दो एशियन पावर हाउसेज इस मैच में खेलते आपको दिखेंगे। मैं आपको बता दूं ये मैच काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। इस वीडियो को अगर आप देखोगे पूरे मैच की जानकारी आपको मिल जाएगी, आपको कहीं और यकीनन तौर पे नहीं जाना होगा। तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हो हमारे चैनल पे और टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हो, सारी फाइनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आती है। बल्लेबाजी क्रम हो, क्या यहाँ पे हमारे लिए गेम चेंजर्स हो सकते हैं, फाइनल टॉस के बाद जो इन्फॉर्मेशन है, मेरा फर्ज बनता है मैं टेलीग्राम पे भेजूं, जिसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप जरूर जुड़ जाएं, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, एकदम मुफ्त है। यूट्यूब पे दोस्तों अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया, इस वीडियो के नीचे ही जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं आपको लाइक बटन भी मिलेगा और सब्सक्राइब बटन भी। चैनल पे सब्सक्राइब भी जरूर करें और वीडियो को लाइक भी करें, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं यहाँ पे आ गया हूँ दोस्तों, जहां आप देखेंगे शारजा की विकेट के बारे में। पहले मैच भी यहीं पे हो रहा है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो फर्स्ट मैच हो रहा है इसी पिच पे हो रहा है, उस पर नजर रखें। लेकिन ये मैच आपको पता है थोड़े आफ्टर आवर्स में होगा, जहां पे रन्स की उम्मीद थोड़ी ज़्यादा रहनी चाहिए। शारजा की शीन है और आप कह सकते हो ग्राउंड छोटा है तो रन्स बन जाते हैं। हालांकि वुमेन मैचेस में स्कोर मेन के मुकाबले कम रहा है, यही चीज़ मैंने आपको दर्शाई भी है। जो 2017 में पाकिस्तान ने ही मैचेस यहाँ पे खेले थे न्यूजीलैंड से, जिसमें वो सब में हारे थे, लेकिन रन्स उनसे ज़्यादा नहीं लगे थे। 55 में से आप देखोगे 21 फास्ट को विकेट थी, 19 स्पिन को 15 रन आउट। हमारे लिए जरूरी चीज़ है ये जानना कि शीन की वजह से और रात में भी आपको फास्ट बॉलर्स का सपोर्ट ज़्यादा दिख सकता है। हालांकि वुमेन मैचेस में स्पिनर्स का गेम बनता ही है, क्योंकि वुमेन मैचेस में ऐसा हो जाता है कई बार स्पिनर ज़्यादा ओवर डाल रहे हैं पेसर से और इवन डेथ में आ जाते हैं, तो ये चीज़ का ध्यान रख के चलना, मेन के मुकाबले यहाँ स्पिनर्स का थोड़ा ज़्यादा ही काम बनता है। अगर मैं आ गया हूँ दोस्तों यहाँ पर, तो मेरा ये भी आपको बताना बनता है कि भाई इस सरफेस पे कुछ मैचेस खेले हैं इन प्लेयर्स ने, तो आइए उनको देखते हैं जो इस सरफेस पे खेल चुके हैं। चमारी अट्टापट्टू श्रीलंका की प्लेयर हैं, 3 मैच में 80 रन यहाँ पे कर चुकी हैं। सिदरा अमीन 5 मैच 68 जो पाकिस्तान की प्लेयर हैं, और 6 मैच में 62 निदा दार ने किए हैं। एवरेज अच्छा है क्योंकि ये जो है 5 में से जो 5 इनिंग्स आई हैं उनमें 3 ही बार आउट हुई हैं। आलिया रियाज 3 मैच में 24 रन, जबकि मैं बॉलिंग की बात करूं तो इनोका रानावीरा श्रीलंका की बॉलर 3 मैच 6 विकेट। निदा दार के रन तो हमने देखे ही थे, 6 मैच में 3 विकेट भी हैं। उदेशिका प्रपोधानी 1 मैच 2 विकेट, नशरा संधू 3 मैच 2 विकेट, जो लेफ्ट आर्म स्पिनर मेन है पाकिस्तान की तरफ से। अब हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं, इस सरफेस पे किसने कैसा किया है इस वेन्यू पे वो तो हमने देख लिया। अब मैं आ गया हूं दोस्तों आगे की तरफ हेड टू हेड पे। 20 मैच हुए हैं, 10-9 से पाकिस्तान आ गया, एक नो रिजल्ट हुआ है। स्लाइट एडवांटेज यहाँ पाकिस्तान को है, लेकिन रिसेंट मैचेस में श्रीलंका ने थोड़ा सा तंग किया है पाकिस्तान को। तो मैं कहूँगा बराबरी का मुकाबला एक परसेंट एज देनी ही है तो श्रीलंका को दे दो, क्योंकि उनकी एक दो प्लेयर्स आजकल ज़्यादा ही फॉर्म में हैं। मैं वो आगे बताऊंगा। लेकिन अगर आप देखो रिसेंट मैचेस भी तो यहाँ श्रीलंका जीती छह विकेट से, यहाँ श्रीलंका तीन विकेट से, जिस रीजन से मैं कह रहा हूँ श्रीलंका बेहतर फॉर्म में है। तो मुनीबा अली, और ये वुमेन एशिया कप यहाँ पे हुआ था तब भी काफी अच्छा किया था श्रीलंका की टीम ने, चैंपियंस बने हैं ये। मुनीबा अली की बात करूँ सैंतीस रन, गुल फरोजा ने इस मैच में पच्चीस, नीदा दार तेईस रन एक विकेट, फातिमा सना जो अब कैप्टन भी हैं टीम की तेईस not out zero wicket, Sadia Iqbal चार विकेट। ये चीज आपको पता लग गई पाकिस्तान ने किसने परफॉर्म किया था जो उनके 140 बने थे। श्रीलंका ने एक बॉल रहते चेस कर लिया था, अट्टा पट्टू 63, यहाँ पे ए संजीवनी 24 not out जो विकेट कीपर है श्रीलंका की। Then Kavisha Dilhari 17 run दो विकेट, काफी अच्छी फॉर्म में इनफॉर्म प्लेयर है ये श्रीलंका की। प्रपोधानी दो विकेट। ये वाले मैच में तो पाकिस्तान को 75 पे रोक आसानी से चेस करा श्रीलंका ने, किसी ने ज्यादा पाकिस्तान से परफॉर्मेंस नहीं दिया। मुनीबा तेरह, सदिया इकबाल और दायना बेग का एक एक विकेट था, जबकि हर्षिदा मदावी समर विक्रमा तेईस रन, ये एच मदावी के नाम से आपको दिखेंगी जब आप टीम करेंगे, ठीक है। Nilakshi de Silva eighteen not out, Prabodhani तीन विकेट, कविशा दिलहारी दो विकेट। दिलहारी का नाम काफी आ रहा है, दिलहारी जरूर है वो, लेकिन आपको मैच जरूर जिता सकती है, ये चीज आप देख के चलो। अब ये नंबर्स इतने सारे जो मैचेस हुए हैं उसके सारे लेके आया हूँ। अट्टा बट्टू और निदा दार अपनी अपनी टीम की मेन ऑलराउंडर हैं, बॉलिंग भी करती हैं बैटिंग भी, इन पे तो आपका ध्यान होना ही चाहिए, इंपॉर्टेंट में आती हैं ये। तो यहाँ पे दोनों का आप देख सकते हो स्कोरिंग अच्छी रही है, टॉप परफॉर्मर्स रही हैं अपनी टीम से, क्योंकि मैचेस भी सबसे ज़्यादा खेले हैं। अट्टा पट्टू के यहाँ दो सौ सतानवे रन है, जबकि नीदा दार की एवरेज थोड़ी कम है, चौदह की एवरेज है, वन नाइन्टी एट रन। संजीवनी की एवरेज अच्छी है, कई बार not out गई है, एक हाफ सेंचुरी भी है। हसीनी परेरा के चौदह मैच एक सौ चालीस, मुनीबा अली आठ मैच एक सौ तीस, एवरेज ठीक ठाक है अठारह का, लेकिन फिर आलिया रियाज का सत्ताईस का एवरेज है, बाकी सबके स्कोरिंग थोड़ी कम ही रही है। जबकि बॉलिंग में नीदा दार अठारह में बीस विकेट, तो स्कोरिंग में भी आ रही है, बॉलिंग में भी। सुगंधिका कुमारी चौदह मैच तेरह विकेट, ज़्यादातर पावर प्ले में आती है बॉलिंग करने। इनोका ईराना वीरा दस में ग्यारह, कविशा दिलहारी छः में आठ, प्रपोधानी तेरह में आठ। बाकी आप देख सकते हो नंबर सदिया इकबाल के तीन में पाँच विकेट है, तुबा हसन के छः में सात हैं। मेरे को जो पसंद है थोड़ी सी, लेकिन हालांकि अपनी बल्ले से थोड़ा परफॉर्मेंस ज़्यादा दे रही है फातिमा सना, तीन में एक विकेट। वैसे ये बॉलिंग ऑलराउंडर है, बट आजकल इनका जो है ना बल्ले से भी परफॉर्मेंस आ रहा है, तो ये चीज़ मान के चलो ऐसे ही कप्तान नहीं बनी है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, वर्ल्ड लीग्स में भी खेलती हैं, इधर उधर खेलने जाती हैं, और पाकिस्तान की कमी प्लेयर्स गई हैं इधर उधर खेलने, जिससे आपको पता लगता है कि अच्छी क्वालिटी है फातिमा सना की। अब अगर आप देखो ना, ये सारी प्लेयर्स की आपको फॉर्म दिख रही है, फटाफट से एक क्विक प्रीव्यू दिखा देता हूँ आपको। मुनीबा अली ठीक फॉर्म में है, कई बार थर्टीज़ किया है, फोर्टीज़ भी दो आए हैं और तीन थर्टीज़ आए हैं, फॉर्म अच्छा है, इंपॉर्टेंट रहेंगी। और इतने सारे राइट हैंडर्स में अगर कोई लेफ्ट हैंडर हो तो वैसे ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ये लेफ्ट हैंडर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, विकेट कीपर भी। सिदरा अमीन के एक सैंतीस, अट्ठाईस और पच्चीस है, ठीक प्लेयर हैं। इराम जावेद का फॉर्म अच्छा नहीं है, गुलफरेजा ओपनिंग पे आ सकती है, इनका फॉर्म भी अच्छा है, ध्यान रखना। सदाब समाज का फॉर्म अच्छा नहीं है। आलिया रियाज का ठीक ठाक फॉर्म है, कई बार not out गई है, eight not out, seventeen not out, fifty two not out, sixteen not out, तो आउट भी नहीं हो रही, स्कोरिंग थोड़ा बहुत आ रहा है, फिनिशर है, हालांकि मीडियम पेस आजकल कम करती हैं, बट एक टाइम पे ये मेन ऑलराउंडर थी पाकिस्तान की, रिसेंट टाइम में बॉलिंग कम कर रही है, इनफैक्ट पिछले चार मैच में तो करी ही नहीं है। लेकिन अगर मैं नीदा तार की बात करूं, बारह रन ज़ीरो विकेट, उनतीस ज़ीरो विकेट, सोलह एक विकेट, तेईस एक विकेट, इनकी मेन ऑलराउंडर हैं। ओमाइमा सोहेल एक wicket, zero wicket zero wicket, bat भी करती हैं, ध्यान रखना, हो सकता है मिडिल ऑर्डर में आए। फातिमा सना सत्ताईस ज़ीरो विकेट, सैंतीस not out, सैंतीस not out, zero wicket, तेईस not out, zero wicket. मैंने आपको बताया है तो बॉलिंग ऑलराउंडर, लेकिन रिसेंट में ना बल्ले से ज़्यादा काम कर रही हैं। रीजन देख रहे हो, बल्ले से इनके रॉक्स आ रहे हैं ट्वेंटी प्लस के हर बार, लेकिन इनकी गेंदबाजी से उतनी परफॉर्मेंस नहीं आ रही। जबकि ये डेथ में आ जाएं और दो विकेट चटका जाएं तो मेन प्लेयर बन जाएंगे आपके लिए, ध्यान रखना। डायना बेग जीरो जीरो तीन एक विकेट, अच्छी स्विंग बॉलर है, स्टार्ट पे स्विंग अच्छा मिलता है। नशरा संधू इनकी मेन स्पिनर है, हालांकि फॉर्म नॉर्मल ही है, लेकिन अगर आप मैचेस देखोगे बहुत खेलती हैं। सदिया इकबाल का बेहतर रहा है, हाइट भी है इनके पास, एक दो तीन चार दो दो विकेट, इनका फॉर्म बेहतर रहा है। बाकी तूबा हसन है, सायदा रुब शाह है और तास्पिया रुबाब है इनकी टीम में, ठीक है। रुबाब भी आई है, नई प्लेयर हैं, हालांकि फॉर्म ठीक ठाक ही रहा है। अब इनके लिए मुनीबा अली मुझे ओपनिंग करती दिख रही हैं, अलॉन्ग विद यहाँ पे गुल फरोजा। Then Sidra अमीन है, निदा दार, उमायमा सोहेल, आलिया रियाज, फातिमा सना, तुबा हसन, डायना बेग, सदिया इकबाल और नशरा संधू। तो लेफ्ट आर्म स्पिनर्स टीम में दो हैं, एक इनके पास लेग स्पिनर हैं, एक इनके पास ऑफ स्पिनर है। ज़रूरत पड़ी तो उमायमा भी डाल लेती हैं, वरना डायना बेग और आपको फातिमा सना मीडियम पेस करती दिखेंगी। ज़रूरत पड़ी तो आलिया रियाज भी हैं। तो ऑप्शंस काफ़ी हैं, प्लेंटी ऑफ ऑप्शंस, टीम पास डेप्थ काफ़ी अच्छी है। अब एक्सपीरियंस देख सकते हो, आलिया रियाज 95 मैच खेले हैं, 1100 रन है, 20 विकेट भी हैं, दो हाफ सेंचुरी हैं। नंबर्स वाइज अगर आप देखोगे, मुझे नंबर्स में भी सबसे इंटरेस्टिंग इन्हीं के नंबर्स लग रहे हैं, क्योंकि एवरेज भी अच्छी है। बट फातिमा सना रिसेंट में बल्ले से काफ़ी अच्छी रही है, 26 की एवरेज है इनकी, तो चलो आलिया रियाज से भी ज़्यादा, और 31 विकेट भी हैं। तो फातिमा सना भी इंपॉर्टेंट है। निदा दार एक सौ छप्पन मैच 17 के एवरेज से 2000 रन, 143 विकेट भी हैं। तो ये जो प्लेयर्स मैंने मार्क करी हैं, ये आपकी पहली चॉइसेस होनी चाहिए, इन प्लेयर्स पे ध्यान देना। मुनीबा अली ने भी रिसेंट में अच्छा खेला, लेफ्टी प्लेयर विकेट कीपर, उन पर भी ध्यान देना। बॉलिंग में नशरा संधू का एक्सपीरियंस बेस्ट है, 62 मैच 60 विकेट्स। हालांकि सदिया इकबाल रिसेंट में काफ़ी खेली है, 43 मैच 53 विकेटें हैं और प्लेयर्स बाकी भी अच्छी हैं। तुबा हसन लेग स्पिन करती हैं, 32 में 24 विकेट हैं, थोड़ा बहुत बल्ला भी चला लेती हैं, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं आगे। वार्म अप मैच पाकिस्तान दोनों मैच हारी है, जिसमें एक तो ये स्कॉटलैंड तक से हार गए, which is not a good thing because Pakistan is expected to do better, but ये दोनों वार्म अप हारे हैं। I think एक बांग्लादेश से, एक स्कॉटलैंड से हारे हैं। तो जिन टीम्स का फर्स्ट मैच है उन्हीं से ही ये वार्म अप हार के आई हैं। उमाइमा ने दोनों मैच में अच्छा किया था, 30 और 33, इसलिए मुझे लग रहा है मिडिल ऑर्डर में उतरेंगी। मुनीबा अली ने 27 और 11, फातिमा सना 20 not out 17 और बॉलिंग भी करती हैं, ध्यान रखना। गुल फिरोजा 14 और 17, बाकी बल्ले से किसी का खास परफॉर्मेंस नहीं रहा, आप रीड आउट कर सकते हो। बॉलिंग में सदिया इकबाल दो मैच में 7 ओवर एक मेडन दो विकेट, नशरा संधू दो मैच छह ओवर एक विकेट, जबकि एक विकेट डायना बेग, निदा दार, उमाइमा सोहेल और बाकियों को विकेट नहीं मिले। लेकिन 4 ओवर दो मैच में किए फातिमा ने और 5 ओवर के तुबा ने, तो इससे आपको पता लगता है ये भी ओवर डालेंगे। आलिया रियाज ने एक ओवर जरूर किया, हालांकि लग नहीं रहा इनको ओवर खास मिलने वाले, ठीक है।
अगर आप आ रहे हो तो भाई Exchange22 पे आओ, क्योंकि आज आपके लिए स्पेशल ऑफर है। आप जब डिपॉजिट करते हैं आपको दस रुपए से पच्चीस हज़ार रुपये डालने पे टेन परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है, जिसमें पाँच परसेंट तो एक्स्ट्रा कैश है डायरेक्ट और पाँच परसेंट बोनस मिल रहा है। पाँच पाँच परसेंट दोनों आपको मिलेंगे। और एक चीज़ आपको बता दूं, ये ऑफर तीन अक्टूबर तक वैलिड है, थर्ड अक्टूबर रात के आठ बजे तक, और ऑफर अभी भी चालू है, तो फटाफट से आप डिपॉजिट कर सकते हो। और ये चार बार डिपॉजिट कर सकते हो। मान लो आपको डालने हैं पचास हज़ार रुपये, तो आप पच्चीस पच्चीस दो बार डाल लो, या आपको एक लाख डालने हैं तो पच्चीस पच्चीस चार बार डाल लो, आपके ऊपर है। पच्चीस हज़ार से ज़्यादा एक बार में डालोगे फिर ऑफर नहीं लगेगा। बाकी refer Code:FORECAST link video की डिस्क्रिप्शन में है। ये डिपॉजिट कोड आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, डब्ल्यू कप ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। सारी चीज़ रीड करके ही डिपॉजिट करना, सारी टर्म समझ के। बाकी मैंने 99% तो आपको समझा ही दिया है। अगर मैं बात करूँ श्रीलंका के ऊपर, अब श्रीलंका की टीम रिसेंट एशिया कप की चैंपियन है, इंडिया को हरा कर ये चैंपियन बने थे। टीम ने बढ़िया किया है, हाई लेवल पे भी अच्छा खेला है, और अगर हाई लेवल यानी फाइनल में इंडिया को हराया तो ऑब्वियसली एक हायर लेवल पे अच्छा किया है। रिसेंट में काफ़ी बढ़िया करने लगी है टीम, पहले इतना बढ़िया नहीं करती थी। अब ये कुछ कारण है कि बढ़िया करने लगी हैं। एच मदावी समर विक्रमा जो रिसेंट में फॉर्म में आई हैं, तैंतीस पैंसठ छियासी नॉट आउट से अंदाज़ा लगा सकते हो, इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है। देन चमारी अट्टापट्टू इनकी बेस्ट प्लेयर है, ठीक है, इनकी फोटो है, द लाइनेस बोलती हैं खुद को। Thirty nine not out, seventy run दो विकेट, पंद्रह रन एक विकेट, इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है। Kavisha Dilhari fifty one not out zero wicket, नौ जीरो विकेट, तीस नॉट आउट दो विकेट, सत्रह दो विकेट। ये जो तीन प्लेयर्स है ना, ये इनकी मेन है। विष्णु गुणारत्न ने भी रिसेंट थर्टीज खेले हैं, ठीक ठाक कर सकती हैं। बाकी नीलक्षी डिसिल्वा, हसीनी परेरा, यही इनकी टीम रहती है। बाकी बॉलिंग में जो मुझे बेस्ट लगती है इनोका रणवीरा इनकी टीम में है, एक दो जीरो जीरो विकेट। बाकी इनोशी प्रियदर्शनी ने रिसेंट में विकेटें निकाली हैं। स्पिनर्स की इनके पास भरमार है। पेसर्स में अचिनी कलसूर्या और साथ में उदेशिका प्रपोधानी, लेफ्ट आर्म और राइट आर्म का कॉम्बिनेशन साथ निभाता है। तो इनकी जो टीम की जो आज का स्ट्रेंथ है ना, चमारी अट्टापट्टू, कविशा दिलहारी, ये दो मेन है, और हर्षिता समर विक्रमा भी काफी अच्छा कर रही हैं। एच मदावी समर विक्रमा, ये जो इनकी बात कर रहा हूं मैं। अब विमशी ओपनिंग कर रही है अट्टापट्टू के साथ, left hand right hand combination. Then Madavi, Kavisha, Hasini Perera, Nilakshi de Silva और यहाँ पे संजीवनी इनकी wicket keeper. Then Ranaweera, S Kumari, Inoshi Priyadarshini, इनका पूरा नाम आई प्रियदर्शनी है, इनोशी प्रियदर्शनी समझ के चलना, और उदेशिका प्रपोधानी, ठीक है, ये चीज़ आप देख के चलना। ये दो इनके लिए आप कह सकते हो कि नाम थोड़े से इनोशी पी लिखा है, इनोशी प्रियदर्शनी आपको हो सकता है प्रियदर्शनी के नाम से दिखे, और उदेशिका प्रपोधानी के नाम से, ठीक है, ध्यान रखना। बाकी मैंने आपको सारा समझाया है। स्टैट्स एक बार फटाफट से गौर करते हैं। तो चमारी अट्टापट्टू तो भैया स्टैंड आउट करती है, बेस्ट प्लेयर है आपके लिए, सीबीसी की भी बेस्ट दिग्गज प्लेयर है एकदम। मैच ही देख लो, 139 में तैंतीस सौ रन, पच्चीस एवरेज, तीन शतक, बारह शतक, छप्पन की विकटें भी निकाली हैं, और तीन शतक है, इससे आपको पता लगता है जब मारने पे आती है रुकती नहीं है। देन इनके पास आती है सपोर्ट, जो इनकी ओपनिंग प्लेयर है विमशी गुणरत्न, बीस की एवरेज है, तीन हाफ सेंचुरी है। मदावी का आजकल इकतीस का एवरेज है, आठ हाफ सेंचुरी। और इसके अलावा काविशा दिलहारी की एवरेज भले ही कम है, लेकिन बॉलिंग बैटिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करती है, विद द बैट भी कर रही है आजकल और फील्डर भी जबरदस्त है। तो काविशा दिलहारी को आप सीवीसी ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, अट्टापट्टू को कैप्टन वाइस कैप्टन उनको करके अच्छा कॉम्बिनेशन बना सकते हो। अगर बॉलिंग में देखो इनोका रानावीरा एक्सपीरियंस अच्छा है, प्रपोधानी इनका पेसर का एक्सपीरियंस अच्छा है, 102 मैच पे 80 विकेट और इनोका रानावीर का बयासी में इक्यानवे। बाकी सुगंधिका कुमारी पावर प्ले बॉलर है इनकी, 81 में 58 विकेटें हैं। बाकी मेरे को नहीं लगता किसी पे ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत। सचिन निसंसाला है, ठीक ठाक प्लेयर हैं, और इनोशी प्रियदर्शनी 33 में 36 विकेट है, वो भी खराब प्लेयर नहीं है। तो सारे स्टैट्स हमने यहाँ भी देखे, इनके अब वार्म अप के स्टैट्स देखते हैं। वार्म अप में कौन चमका ये देखना बड़ा जरूरी है, क्योंकि वार्म अप जस्ट अभी दो दिन पहले ही खत्म हुए हैं। इनफैक्ट मैं तो कहूँगा वार्म अप स्टैट्स को काफ़ी लोग इग्नोर करते हैं, आप मत करना। हसीनी परेरा 43 पहले मैच में, दूसरे में 7, समर विक्रमा 29 और 9, 30 रन किए नीलक्षी सिल्वा ने। काविशा विमशी चमारी ये इतनी इंपॉर्टेंट है, हालांकि इनके रन वार्म अप में नहीं है फिर भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इनोशी प्रियदर्शनी दो मैच में तीन विकेट इंपॉर्टेंट बन के निकली हैं। एस कुमारी दो मैच तीन विकेट, सचिन निसंसाला दो मैच आठ ओवर दो विकेट, इनोका रणवीरा दो मैच छह ओवर दो विकेट। इन्होंने ना प्रॉपर सबको प्रैक्टिस करवाई है। इनोका रणवीरा इनकी मेन गेंदबाज है, ध्यान रखना, छह ओवर दो विकेट है। अमा कंचना दो ओवर एक ही विकेट आया। बाकी यहाँ पे कलसूर्या को पांच ओवर है, प्रपोधानी ने पांच ओवर डाले, ज़्यादा रन नहीं दिए, विकेट भी नहीं मिला। तो इस हिसाब से इनकी गेंदबाजी हुई थी। अट्टापट्टू खुद भी सिर्फ एक ही ओवर डालने आई थी, ठीक है, क्योंकि वो मेन प्लेयर्स को मौका बाद में दे रही थी, जो जिन प्लेयर्स को प्रैक्टिस करवानी थी उनको करवा रही थी। तो सारे वार्म अप स्टैट्स भी देख लिए। चलिए टीम करने चलते हैं, उससे पहले अपनी Exchange22 पिक्स भी देख लेते हैं। अब दोस्तों अपनी Exchange22 की पिक्स भी देखते हैं। तो सबसे पहले मुनीबा अली 29 में खराब ऑप्शन नहीं है, गुल फिरोजा को सेल कर सकते हो, सिद्रा अमीन को सेल कर सकते हो, नीदा दार पे मैं कोई ट्रेड नहीं कर रहा फिलहाल, मैं भी मल्टीबैगर कर सकते हो। फातिमा सना बाय का ऑप्शन है, सदिया इकबाल बाय का ऑप्शन है, नशरा संधू डायना बैग को इग्नोर करूंगा, डायना बैग को सेल कर सकते हो करना चाहो तो। संजीवनी कैन बी बॉट अगर चाहो तो, अगर श्रीलंका की बैट फर्स्ट है तो लिया जा सकता है। बाकी विश्मी को, वैसे इनकी विश्मी की टेक्निक अच्छी है बट सेल कर सकते हो। बाकी ऑप्शन में मुझे कोई खास नहीं दिख रहा, प्रपोधानी है एक बाइक ऑप्शन, और कोई मुझे खास नहीं दिख रहा। मे बी यहाँ कला सूर्या को सेल किया जा सकता है, ठीक है। मल्टी बैगर में दिलहारी और अट्टापट्टू और नीदादार तीन बेस्ट ऑप्शंस है। डिफरेंट जाना है तो मे बी आप सदिया इकबाल या फिर इवन फातिमा सना साथ जा सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये एक्सचेंज की पिक्स देख ली। अब फटाफट से हम करते हैं अपनी टीम यहाँ पे दोस्तों, क्योंकि टीम में ही रियल हमें पता लगेगा क्या यहाँ पे डिफरेंस मेकर्स होने वाले हैं। अब विकेट कीपिंग सेक्शन में मुनीबा अली तो मस्ट है, ओपनर हैं, लेफ्टी प्लेयर हैं और अच्छी खासी विकेट कीपिंग भी करेंगी। संजीवनी जी थोड़ा नीचे आती हैं, जिस वजह से मैं नहीं ले रहा। ट्राइबल हैं, रिसेंट टाइम में अच्छा खेली हैं और एक्सपीरियंस बहुत है इनको। अलवी और नुथनियांगान को बिल्कुल ही मत लेने का सोचना, खेलें तो भी, ठीक है। तो यही दो ऑप्शन रखना, मुनीबा अली और संजीवनी, जिसमें भी मुनीबा अली बेहतर ऑप्शन है।
H Madavi recently one down आ रही हैं, इन फॉर्म है, एकदम बढ़िया खेल रही हैं, तो सेफ ऑप्शन रहेंगी आपके लिए, बिल्कुल लिया जा सकता है। नीलक्षी डिसिल्वा थोड़ा नीचे आ रही हैं, गुलफेरोजा ओपनर है बट मैं टीम में पिक नहीं कर रहा। सिद्रा अमीन वन डाउन आ रही हैं, अटैकिंग प्लेयर है बट मैं टीम में अभी पिक नहीं करूंगा। विश्मी राजपक्सा ये ओपनर है, इनको लिया जा सकता है श्रीलंका की तरफ से। आलिया रियाज खास प्लेयर हैं, रिसेंट चार मैचेस में आउट ही नहीं हुई, नॉट आउट जा रही हैं। वैसे मीडियम पेस अच्छा करते हैं बट रिसेंट टाइम में बॉलिंग नहीं कर रही हैं, जिस वजह से मैं इनको ट्राई नहीं कर रहा। नीचे आती हैं बट ये तेज़ खेलने के लिए जानी जाती हैं, काफ़ी तेज़ खेलती हैं और बड़े शॉट लगाती हैं। सदफ शमास के नाम में शमास है, लेकिन इन्होंने रिसेंट में बॉलिंग को स्मैश नहीं किया, इसलिए मैं टीम में नहीं पिक कर रहा। इराम जावेद और हसीनी परेरा को भी टीम में पिक नहीं कर रहा। हसीनी परेरा आएंगी आपके लिए लगभग थ्री डाउन पे, और इराम जावेद को अगर खिलाते भी हैं तो भी मैं पिक नहीं करूंगा। बेस्ट प्लेयर आपके लिए अट्टापट्टू नीदादार अपनी अपनी टीम की सबसे experience players in terms of matches. Athapaththu गेंदबाजी भी करती हैं, बहुत अच्छी ओपनर भी हैं। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक रहा है लेकिन प्लेयर इंपॉर्टेंट है। नीदादार का भी यही है, प्लेयर सबसे इंपॉर्टेंट है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक ही रहा है, हालांकि कुछ ऑफ ब्रेक कुछ बल्लेबाजी आपको दे देंगी। कविशा दिलहारी दोस्तों आज की डेट में सबसे इनफॉर्म प्लेयर है। अगर आप नीदादार और अट्टापट्टू को सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर मानते हो बिल्कुल मानो, लेकिन अगर इनफॉर्म देखना है तो आज की डेट में कविशा दिलहारी बेस्ट खेल रही है। ये लेग स्पिन भी डालती हैं, ऑफ स्पिन भी डालती हैं, दोनों काम कर लेती है लेफ्ट हैंड राइट हैंडर को, और बल्लेबाजी भी अच्छी करती हैं, तो मस्ट हैव है। टू डाउन पे आ रही हैं, ओवर भी तीन से चार करती हैं, कैचिंग पोजीशंस में भी रहती हैं, तो मस्ट हैव ही हैं आपके लिए। देन फातिमा सना टीम की कप्तान बन चुकी है, मीडियम पेस भी करती हैं, बल्लेबाजी भी, हालांकि रिसेंट में विकटें कम आ रही हैं बट अगर विकटें ले जाएं तो बल्लेबाजी तो इनकी चल ही रही है, तो और इंपॉर्टेंट हो जाएंगी। मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है, मस्ट हैव ही मान के चलो। अमा कंचना कुछ बॉलिंग भी करती हैं, कुछ बल्लेबाजी भी, लेकिन परफॉर्मेंस थोड़ा सा कम ही आ रहा है तो मैं नहीं लेके चल रहा। ओमाइमा सोहेल कुछ स्पिन गेंदबाजी कुछ बल्लेबाजी, बॉलिंग थोड़ी कम आ रही है, वार्म अप में थर्टीज़ के नॉक आए हैं बट टीम में पिक नहीं कर रहा। ना ही मैं शमीम को ज़्यादा आपके लिए ऑप्शन मान रहा हूँ, मेरे को नहीं लगता उतना खास परफॉर्मेंस की उम्मीद है। बॉलिंग में Sadia Iqbal left arm spinner सबसे इंपॉर्टेंट रहेंगी, इनको लेना जरूरी है। हाइट भी अच्छी है, एक दो ओवर पावर प्ले में डालती हैं, एक दो ओवर बाद में डालती हैं, ठीक है। एस कुमारी, सुगंधिका कुमारी अच्छी लेफ्ट आर्म स्पिनर अगेन, ये भी आपको जो है ना स्टार्ट में ही ओवर करती दिख जाती हैं, पावर प्ले में दो से तीन ओवर जरूर करती हैं। देन दोस्तों यहाँ उदेशिका प्रबोधनी है जो कि मेन पेसर हैं, श्रीलंका की टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ट्राइबल रहेंगे, मैं थोड़ा सा सोचता हूँ रिस्क लेने का, बट ये एकदम आप कह सकते हो कि वो मूव है जो हरवा भी सकता है, बट देखते हैं अगर जगह बनती है तो। नशरा संधू एक्सपीरियंस वाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट लेफ्ट आर्म स्पिनर है, बहुत एक्सपीरियंस है इनको। इनोशी प्रियदर्शनी जिनका रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा है बतौर left arm spinner. Then leg spinner है तुबा हसन, अचानी कलसूर्या राइट आर्म यहाँ पे पेस डालती हैं, अचानी कलसूर्या भी इंपॉर्टेंट हो सकती हैं आपके लिए, बट मैं उदेशिका को थोड़ा सा ना ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानता हूँ और इनका सिलेक्शन भी काफ़ी है, इंपॉर्टेंट रहेंगी उदेशिका, तो उदेशिका को ही सिलेक्ट करना सेफ बन रहा है, उनको ही कर लेते हैं।
यहाँ पे ऑप्शंस बहुत हैं। डायना भी एक फास्ट करती है, मैं इनोका रानावीरा के साथ गया हूँ जो अच्छी स्पिन करती हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सचिनी निसंसाला को भी टीम में पिक नहीं कर रहा, सायदा रुपशा को नहीं कर रहा, उबे हनी को भी नहीं कर रहा। तो एक काम करते हैं, ये तो जो प्लेयर्स हैं हमें लेने ही हैं, एक प्लेयर हमें मर्जी से लेना है, चाहे वो हम बल्लेबाज लें चाहे कोई ऑलराउंडर लें। तो यहाँ पे हमें चॉइस करना है और यही चॉइस सबसे इंपॉर्टेंट है। बल्लेबाजी में अगर आपको जाना है तो सिदरा अमीन या फिर विशपी यहाँ पे आप ले सकते हो। ऑलराउंडर में तो मुझे और ऑप्शन नहीं दिख रहा, तो हम बॉलिंग में ही एक काम करते हैं, एस कुमारी या फिर नशरा संधू को पिक कर लेते हैं। जिसकी पहले बॉलिंग हो उसको पिक कर लेना, दोनों इंपॉर्टेंट लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं। एक्सपीरियंस दोनों को ज़्यादा है बट कई बार विकेटलेस भी चले जाती हैं। तो मैं ऐसी टीम के साथ गया हूँ जहाँ कैप्टन अट्टा पट्टू को किया है। अब वाइस कैप्टन ना इनफॉर्म देखे तो दिलहारी है, लेकिन बेहतर प्लेयर एक्सपीरियंस देखे तो नीदादार है, तो ये देखना पड़ेगा। मैं थोड़ा श्रीलंका फेवरेट गया हूँ तो काविशा दिलहारी के लिए जा रहा हूँ, जो कि थोड़ा रिस्की मूव है। आप चाहो तो निदादार को भी पिक कर सकते हो। तो ये मेरी टीम बनी है दोस्तों। इस टीम में एक दो बॉलर चेंज कर सकता हूँ, रोटेट कर सकता हूँ, एक ऑलराउंडर में भी मैं ऐड कर सकता हूँ अगर कोई खेले और तो, बट मुझे मेजरली लग रहा है ऐसी ही टीम रहने वाली है। सी वी सी में मे बी वी सी को चेंज कर ले हम, ठीक है। तो जो फाइनल टीम होगा वो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। फिलहाल मेरी ये टीम है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर लगता है कुछ काम का है वीडियो तो जरूर लाइक करें, चैनल पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अगली वीडियो में मिलने आऊँगा, तब तक के लिए ध्यान रखें। थर्ड मैच की वीडियो साथ मिलते हैं।